नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar। Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है असर। आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं। ये भी खबर समाज से जुड़ी है और संबंधित एक ऐसे व्यक्ति से जिनका जीवन समर्पित है स्वच्छता के लिए। हाँ, आज मैं वही कहना चाहूँगा और वही दिखाना भी चाहूँगा कि हमारे साथ जो लोग खड़े हैं इनका नाम है भूषण कुमार सिंह और इन्हें आप पगला झाड़ू वाला के नाम से भी जानते हैं। गूगल करेंगे जब आप पगला झाड़ू वाला तो इनकी तस्वीर मिलेंगी और स्वच्छता को लेकर इनके द्वारा किया गया सैकड़ों हजारों काम मिलेगा फोटो के रूप में, video के रूप में, और आप वहाँ देख पाएंगे क्या ये कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं और किस लिए कर रहे हैं, वहाँ से नज़र आएगा। और आज हमारे साथ चूंकि ये मौजूद हैं स्वयं, तो हम इनसे जानते हैं कि इनकी सोच क्या है, क्या ये करना चाहते हैं, कितना कर पाए हैं और आगे इनकी योजना क्या है, इस पर चर्चा होगी। इस video को पूरा से पूरा देखेंगे मैं ज़रूर कहूँगा, और इस video को आगे भी फॉरवर्ड करें जिससे कि जो समाज के लिए बेहतर कर रहे हैं या जो करना चाहते हैं उन्हें भी बल मिले, उन्हें भी जानकारी मिले कि हाँ ऐसे भी लोग हैं जो काम कर रहे हैं। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी
जी। सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे आपका परिचय और आपका जो जीवन का कार्यकाल जो रहा, जिस समय तक आपने काम किया है, कितना दिन आपने काम किया, हमारे दर्शकों को शॉर्ट में बताएं।
जी, मेरा नाम शशि भूषण सिंह उर्फ पगला झाड़ू वाला, ग्राम पंचायत राज डुमरी कला, प्रखंड मेजरगंज, जिला सीतामढ़ी का निवासी हूँ।
जी।
मैं ये झाड़ू अभियान साल 2011 से मैं चला रहा हूँ। इस अभियान के संदर्भ में मैं अपनी पत्नी के गहने तक भी बेच रखा हूँ। साल 2014 में प्रधानमंत्री मोदी जी जी प्रधानमंत्री बन के आए, 2 अक्टूबर को स्वच्छता दिवस को घोषित किए महात्मा गांधी जी की जयंती पर। मैं उसी वक्त उन्हें धर्मपिता मानकर भारत के एवं बिहार के विभिन्न भागों में जाके स्वच्छता की अलख जलाया। स्वच्छता में ईश्वर की वास होती है। मेरा एक सपना है कि मैं इन कचरों से एक डस्ट तैयार करूं जो घर और रोड, नाला नाली, फर्नीचर का जो है कार्य हो। सरकार की काफ़ी लागत रुपया से जो है समाज में विकास की गति नहीं धर पाती है, लेकिन मैं ये स्वच्छता के प्रति समर्पित हूँ। मुझे पूर्व में जिलाधिकारी डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने सम्मान पत्र भी सौंपे, हमें मुख्यमंत्री के द्वारा भी सम्मान मिला, उप मुख्यमंत्री के द्वारा भी सम्मान पत्र मिला और मैं हर जगह पर भी मैं सम्मानित होते गया। लेकिन सम्मान से हमारा घर परिवार नहीं चलता है, क्योंकि हमें इस अभियान में पत्नी के गहने तो बेच दिए, लेकिन काफ़ी कठिनाइयों की सामना करते आ रहा हूँ। मेरा एक उद्देश्य है कि मेरा गांव, मेरा देश, मेरा राज्य स्वस्थ रहे, स्वच्छ रहे। यही सुबह से शाम तक मेरी अभियान प्रत्येक दिन अपने गांव से दूसरे गांव, तीसरे गांव, अपने जिला, अनेकों जिला में मैं जाते रहता हूं और अपनी झाड़ू अभियान से जागरूकता अभियान चलाता हूं। मेरा एक ही सपना है पीएम मोदी जी से मिलने का, जो मेरे हर समाचार media बंधु भाई मेरा समाचार पहुंचाते हैं, लेकिन अभी तक मोदी जी से नहीं मिल पाए। लेकिन एक ही लक्ष्य के लेकर मैं आज तक।
जी।
देखिए, मैं दर्शकों से कहना चाहूँगा कि खैर मोदी जी से मिलने की जो बात है वो तो मैं आशा रखता हूँ कि ज़रूर हमारे चौपाल को देख करके भी जो भी अधिकारी पदाधिकारी देख रहे हैं इस कार्यक्रम को, वो ज़रूर आगे फॉरवर्ड करें, जिससे कि इनकी जो सोच है, इनका जो विचार है वो आगे भी पहुँचे और खासकर इनको मिलने का जो सपना है वो भी पूरा हो सके हमारे प्रधानमंत्री से। लेकिन लेकिन मैं एक बात और आपको कहना चाहूँगा कि देखिए, इनके हाथ में झाड़ू है। मैंने पूछा कि ये जहाँ भी चलते हैं बहुत बढ़िया से तैयार है, तब भी ये झाड़ू हाथ में लेकर रखते हैं। तो ये प्रश्न मेरा आ गया है और मैं यही बात आपके सामने भी रख दे रहा हूँ। ये झाड़ू क्यों लेकर चलते हैं आप, पहले हमारे ये भी बताइए, और हर समय क्यों लेकर चलते हैं? कभी स्पेशल जब जरूरत पड़े तभी लेकर चलिए।
जी नहीं, ये इसलिए रखते हैं, झाड़ू ही मेरी पहचान है और इस झाड़ू के वजह से ही मेरा गांव से, गांव के समाज के लोग तो पगला कहते हैं, उसमें उनका प्यार झलकता है।
हम्म।
पहले तो बहुत लोग तिरस्कारते थे, ये पागल हो गया है, कचरा साफ करता है, अनेक प्रकार से जो है मुझे तिरस्कारते थे, लेकिन नहीं, उस तिरस्कार में भी मुझे प्यार झलकता है, इसलिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और झाड़ू ही मेरी पहचान है। मैं राज्य में भी जाता हूँ तो झाड़ू लेके जाता हूँ, जिला भी जाते हैं तो झाड़ू लेके जाते हैं, प्रखंड परिसर में भी जाते हैं अपने ब्लॉक में, वहाँ भी हम झाड़ू लेके जाते हैं, चूँकि वहाँ भी देखते हैं कचरा का ढेर लगा रहता है तो मैं बराबर सफाई करते रहता हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
हमारे जो निचली कड़ी के कर्मचारी हैं, जिन्हें गवर्नमेंट इतनी रक-, अच्छी रकम देती है, फिर भी वो अपने परिसर को भी साफ सफाई नहीं रख पाते हैं। मैं पिछले बार में भी अपने प्रखंड विकास पदाधिकारी को साल 2020 में मैं आवेदन भी दिए थे, लेकिन उस आवेदन का भी जो है आज तक कोई पहल नहीं हो पाया।
हम्म।
आप हमारे प्रखंड ब्लॉक स्तर पर भी जाकर देखें, गेट से लेके अंदर तक कचरों की ढेर पर है, जो हमारे कर्मचारी और कुछ पदाधिकारी भी उस कचरों की ढेर पे ही काम कर रहे हैं और स्वास्थ्य के प्रति वो अपना ध्यान नहीं, तो हमारी स्वास्थ्य के प्रति क्या ध्यान रखेंगे। मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि कचरा से मतलब घर को सभी साफ करते हैं, लेकिन घर के आसपास की भी साफ सफाई बनाए रखें। अभी कोविड नाइन्टीन का भी दौर चल रहा है, ओमिक्रॉन का भी दौर चल रहा है, इसका इसे निजात पाने के लिए एक ही मार्ग रास्ता है जो स्वच्छता को अपनाए।
हम्म, हम्म।
स्वच्छता में ईश्वर की वास है।
जी जी, मैं उस पर आता हूँ, लेकिन देखिए देखिए एक बात जो है, यहाँ पर इन्होंने जो बात कही है, अच्छा प्रखंड परिसर में भी कचरा लगा है, आपको दिख रहा है, लेकिन वहाँ पदाधिकारी हैं उनको नहीं दिख रहा है।
जी, आज के डेट में दिख रहा है। आ, अब ये तो उनको अगर नहीं दिख रहा है जब भी तो मैं आवेदन दिया, लेकिन उस आवेदन पर ये 2021 ये दो जी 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 आवेदन भी दिए हैं और समाचार पेपर media में भी निकाला गया है,
मैं उस पर भी आना चाह रहा हूँ, आवेदन भी आपने दिया है इसको लेकर, तब भी निदान नहीं निकला है।
तभी निदान नहीं निकल पाया।
चलिए, वो आवेदन की कॉपी आप मुझे देंगे और मैं उसको स्क्रीन पर आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए, आवेदन की कॉपी जो जो इन्होंने दी है वो भी मैं उपलब्ध कराकर आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ। आप उस आवेदन की कॉपी को देखें, समझें। और ये तो बहुत बड़ी विडंबना है जहाँ पर एक जो सामाजिक कार्यकर्ता है उन्हें समझ में आ रहा है गंदगी क्या है, उन्हें समझ में आ रहा है कि स्वच्छता जरूरी है, और सरकार, सरकार मतलब हम सभी के पैसे से चलने वाली सरकार, जनता के पैसे से चलने वाली सरकार, जनता के पैसे से अधिकारी पदाधिकारी जो वेतन भोगी हैं वो जब नहीं समझ रहे हैं कि यहाँ पर स्वच्छता होना चाहिए तो कैसे निकलेगा निदान, और इसको लेकर जवाबदेही तय करनी पड़ेगी और कौन होगा जवाबदेही ये जरूर देखना है। मैं आवेदन की कॉपी दे रहा हूँ और फॉरवर्ड भी कर रहा हूँ आपको, जो संबंधित अधिकारी आप देख रहे हैं आपको मैं फॉरवर्ड कर रहा हूँ, आप इसको निदान निकालना पड़ेगा। अगर आप नहीं निकालते हैं तो लानत है ऐसी स्थिति पर कि हमारे यहाँ भी इतने लोग हैं, इतने कर्मचारी हैं, इतने अधिकारी पदाधिकारी हैं और प्रखंड परिसर में गंदगी लगी है। मैं उसका फोटो भी आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर, आप देखिए किस तरह से इन्होंने फोटो लेकर रखा हुआ है और उसको हम लोग नहीं समझ पा रहे हैं। अच्छा, एक बात और बताइए, इसको लेकर आपने आवेदन तो दिया, आवेदन का फॉलोअप भी लिया आपने, पदाधिकारी से बात भी किया आपने क्या?
पदाधिकारी से भी बात की है, बोले कि जो है कि जो है हो जाएगा, इसकी साफ सफाई पर करते हैं और अभी तक नहीं हुई। लेकिन मैं बार बार जब भी प्रखंड परिसर जाता हूँ तो मैं स्वयं, मुझे मैं गवर्नमेंट का मैं एम्प्लॉय नहीं हूँ, फिर भी मैं अपने प्रखंड परिसर को मैं अपने से जो है साफ सफाई करते रहता हूँ। जो आप हमारे फ़ोटो पे, मैं पूर्व के भी फ़ोटो वोटो जहाँ भी मैं सफाई करता हूँ तो फ़ोटो वीडियो बनाता हूँ, सोशल मीडिया डालता हूँ, लेकिन न प्रशासन की नज़र उस सब पर पड़ रही है और न उनके जो है छोटे निचली कड़ी के जो है कर्मचारी हैं, न उन सब की भी नज़र न पड़ी। जो ब्लॉक हर सरकारी स्थल पर जो है वो सरकार के द्वारा प्रतिनियुक्ति की जाती है सफाई कर्मी की, उसकी भी भागीदारी नहीं है।
जी।
वो तो खुद ही इतनी मोटी रकम लेके अपने घर में बैठे हैं और फिर भी जो है प्रखंड परिसर जो है कचरों की ढेर पर है। और समाज के गांव कितना होगा ये भी आप मिला सकते हैं।
ढेर सारा।
तो हम आपको क्या कहें, और आप विशेष हमारे आ, मैं देखिए और जी
देखूंगा मैं जरूर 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 जरूर। देखिए, मैं मैं जरूर चलूंगा, मैं मैं चलूंगा। मेजरगंज प्रखंड की बात हो रही है सीतामढ़ी जिला में, मैं आपको बता दूं मेजरगंज प्रखंड सीतामढ़ी जिला में प्रखंड परिसर में इन्होंने जो कि एक ऑथेंटिक व्यक्ति हैं जिनकी स्वच्छता को लेकर ये बड़े जागरूक हैं, तो इनके द्वारा लगाया गया जो ये आरोप है, जो फोटो में भी इन्हें दिखा रहे हैं, ये सत्य माना जाएगा। और इसको लेकर ग्राउंड पर भी हम लोग चलेंगे और उस अधिकारी से भी सवाल हम आपसे पूछेंगे सवाल कि क्यों नहीं होगा यहाँ पर सफाई अभियान, नहीं क्यों नहीं चलेगा और किस तरह अपने स्वास्थ्य को भी आप दे रहे हैं, झटका देने पर लगे हुए हैं और जनता का तो हालत जो होगा वो तो होगा ही होगा। तो ये इस पर लेकर हम लोग चलेंगे ग्राउंड में। अच्छा, एक बात बताइए, अभी आप जो जो अभियान चल रहा है, लक्ष्य एक तो आपने बताया कि हमारे प्रधानमंत्री जी से आपको मिलना है, मोदी जी से मिलना है, और दूसरा और स्वच्छता को लेकर क्या लक्ष्य है आपका विचार में, कैसा समाज होना चाहिए जो जो स्वच्छता को लेकर बात आप सोच रहे हैं?
जी, जी, जी। देखिए, स्वच्छता को लेकर मेरा यही विचार है कि समाज में सरकार की इस पे अच्छी पहल है और हमारे जो पदाधिकारीगण है इसे गांव के निचली कड़ी से इस अभियान को तेज करें और ग्रामीण क्षेत्रों से ये तेज करें, चूँकि कचरा का इसका हर घर से कलेक्शन हो, रोज़ प्रतिदिन जो है गांव में गलियों में झाड़ू वगैरह लगे, कचरा एक जगह रिसाइकिल किया जाए, उसमें प्लास्टिक डस्ट है, बहुत सारे जैविक खाद भी बनाने का कार्य होगा, बहुत ऐसे प्लास्टिक का भी होता है, जैसे प्लास्टिक मुक्त अभियान भी हमने चलाए हैं। जो पूर्व जिलाधिकारी डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह को पेपर की थैली भी बनाकर मैंने जो लोगों में जागरूकता अभियान चलाया, चूँकि प्लास्टिक से जो है अनेक प्रकार की नाइट्रोजन मतलब जो है बहुत सारी जो है घातक चीज़ होती है जो वो स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है। और हम पेपर जो नष्ट हो जाते हैं, जूट के कपड़ों के जो है जूट से कपड़ों की थैली लोग पब्लिक प्लेस में ये भी जागरूकता अभियान हम चलाते ही रहते हैं। मतलब स्वच्छता में जो भी कुछ भी आता है उसका हम अभियान चलाते हैं, लेकिन सरकार की नज़र अभी तक हम पर नहीं पड़ी। और मैं अपने इस अभियान को, मेरा एक लक्ष्य ही है पीएम मोदी, उसके लिए आज तक अपनी झाड़ू लेके चलता हूँ और हमेशा जो है इस कार्य में लगे रहूँगा, जब तक लगे रहूँगा जब तक मेरा समाज और मेरा देश स्वच्छ न हो जाए।
जी। जी, बहुत बढ़िया बात है। और मैं ज़रूर कहूँगा आपको सबसे पहले अपने चैनल के माध्यम से तमाम जो हमारे दर्शक जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, ज़रूर हम कहेंगे कि आप इनको धन्यवाद दें।
और और मैं ज़रूर कहूँगा कि ऐसे कार्यक्रम को बेहतर तरीके से आगे और बढ़ाने के लिए लोगों को चाहिए कि आप इस वीडियो को भी आगे फॉरवर्ड करें, जिससे कि लोग इनके कार्यक्रम को जानें, समझें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऐसे अभियान में जुड़ें।
एक छोटी सी मैसेज।
और जी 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 मैं मैं वहीं पर मैं आता हूँ और एक बात मैं अपनी तरफ से आपको कहना चाहूँगा, आपको बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप ऐसा काम करते हैं। कहते हैं ना कि जीवन में हर आदमी का एक अंत होगा और आदमी धरती छोड़ के जाएगा ही जाएगा।
जी। जी जी जी।
उस समय पैसे से हिसाब नहीं किया जाएगा, उसके कर्मों से किया जाएगा। और मुझे आशा है यदि आप समाज के लिए अगर आप आप स्वच्छता को लेकर अगर इतना सजग हैं, जागरूक हैं, तो पगला झाड़ू वाला का नाम अमर हो जाएगा, ये बात निश्चित है, चाहे वो मुलाकात किसी से हो या ना हो, अलग की बात है।
जी जी। जी।
जी जी जी।
जी, एक मैसेज छोटी सी। मेरी पत्नी अंजू देवी का कहना है कि हमारे जीवन में अभाव प्रभाव भी आएँगे, उसे भी लेके चलेंगे, लेकिन स्वच्छता को नहीं छोड़ेंगे। हम लोग इस स्वच्छता के माध्यम से कम से कम देश को एक अच्छा संदेश देने का कार्य करते हैं। और मैं धन्यवाद देता हूँ मैं अपनी पत्नी अंजू देवी को, जो मेरी इस अभियान को पूरा करने में झाड़ू टोकरी बहुत सारी सामग्री खरीदने में अपनी गहना भी हमें दे दी है। उन्होंने एक ही बात कहा है कि मेरा गहना तो आप हैं।
वाह, एक बार तो कहेंगे दर्शकों को कि ताली बजाइए इन दोनों जोड़ी के लिए, जिस तरह से दोनों लोग मिलकर समाज का काम कर रहे हैं, जरूर बेहतर होगा। और यही है हमारे भारत की जो गहराई में जो नींव है ना, वो मजबूती का आधार यही लोग हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद है आपके और आपके दोनों पत्नी पति पत्नी और पूरे परिवार को आपको बहुत बहुत आभार, धन्यवाद है Chaupal Samachar की तरफ से। धन्यवाद।
Thank you, thank you sir. और हम अपने media बंधु एवं पब्लिक प्लेस की उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं और साथ में अपने media बंधु से भी आशा रखते हैं कि अपने क्षेत्र में जहां भी जाते हैं दो लाइन स्वच्छता के प्रति जरूर जागरूकता फैलाएं और लोगों को जरूर इसके विषय में जो है अभी कोविड नाइन्टीन का भी दौर चल रहा है, अपने घर के तो सभी साफ करते हैं, अपने आस पड़ोस के भी साफ सफाई बनाए रखें। जय हिंद, जय भारत, जय स्वच्छता।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। आगे ऐसी खबर को लेकर हम लोग आते रहेंगे। बड़ा ही बेहतर होता है जब गांव के जगह पर आते हैं और ऐसे लोग मिलते हैं, आनंद आता है, मजा आता है। तो आपको भी आया होगा, इस video को ज़्यादा से लोगों को फॉरवर्ड करें और साथ ही साथ ऐसी खबर से को और भी आगे बढ़ाने के लिए अगर आपके पास भी ऐसी जानकारी है या ऐसे लोग हैं या आप अगर हैं जो बेहतर कर रहे हैं तो चौपाल से संपर्क करें। नंबर भी डिस्प्ले कर रहा है, नंबर है six two zero six six one double zero six zero. आप उस नंबर पर हमें संपर्क करें, हम आपके पास आएंगे और आपकी बेहतरी को देश दुनिया को दिखाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। कैमरा पर्सन राहुल कुमार के साथ मैं हूं Abhishek Anand, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।